आज दिनांक 16 फरवरी 2024 को जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय औरंगाबाद के तरफ से बीपीएससी टीआरई टू में इन चयनित शिक्षक अभ्यर्थियों का जो औपबंधिक नियुक्ति पत्र है या फिर जो आप लोग का चयन प्रक्रिया आपका यहाँ पर निरस्त करने से पहले आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण जो है आपका मांगा गया है। और यदि आप लोग यहाँ पर स्पष्टीकरण दे देते हैं और आप लोग का स्पष्टीकरण सही रहता है तो यहाँ पर कुछ भी आपका नहीं होगा, अन्यथा जो आप लोग का यहाँ पर चयन प्रक्रिया है वो आपके यहाँ पर जिला शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से आप लोग का हर एक चीज़ जो है यहाँ पर निरस्त जो है कर दिया जाएगा। अब यहाँ पर देख लेते हैं कि किस लिए आप लोग यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है। और इस स्पष्टीकरण में देखेंगे तो बहुत सारी जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर मार्क्स CTET में आप लोग का नब्बे नंबर से कम है और आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है। यानी निश्चित तौर पे आप लोग का जो चयन प्रक्रिया होगा आपका यहाँ पर जिला शिक्षा पदाधिकारी की तरफ से आप लोग का यहाँ पर निरस्त जो है कर दिया जाएगा। विषय में आप यहाँ पर देखेंगे तो स्पष्टीकरण के संबंध में यहाँ पर आपका बोला गया है और स्पष्टीकरण इसलिए आपका मांगा जाता है कि जैसे आप लोग यहाँ पर सिस्टम में इंटर हो चुके हैं तो यहाँ पर डायरेक्ट आप लोग का जो चयन प्रक्रिया आपका यहाँ पर निरस्त नहीं किया जाता है, बल्कि आपको आपसे स्पष्टीकरण मांगा जाता है और स्पष्टीकरण के बाद ही जो भी यहाँ पर आपकी कार्रवाई हो या फिर निरस्त वगैरह है वो आपके यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से आपका किया जाएगा। और यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो है आपका बोला गया कि जो भी आपका शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक जो आपके प्रमाण पत्र हैं उसका यहाँ पर अवलोकन किया गया और अवलोकन करने के बाद यहाँ पर स्पष्ट है कि जो भी आपका यहाँ पर विद्यालय अध्यापक के पद पर योग्यता है उसके हेतु यहाँ पर जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स या फिर शैक्षणिक प्रशैक्षणिक जो आपके प्रमाण पत्र हैं वो आपके यहाँ पर समुचित नहीं है, यानी सही तरीके से जो है आपके नहीं है। और आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर कैंडिडेट का नाम, रोल नंबर, वर्ग और विषय और यहाँ पर क्या आपका दिक्कत है, यानी किस लिए आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है वो यहाँ पर स्पष्ट रूप से जो है आपका दिया गया है। स्टार्टिंग में ही देखेंगे तो स्टार्टिंग में ही जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं उनका लेकर उनको लेकर यहाँ पर आपका बोला गया है। जैसे यहाँ पर नाम देखेंगे सरिता देवी और इनका जो CTET में मार्क्स है वो इनका मार्क्स छियासी नंबर है और ये बिहार के मूल निवासी नहीं है, यानी इनका जो CTET में नंबर नंबर है वो इनका नंबर नब्बे नंबर से कम है, इनका नंबर जो है वो छियासी नंबर है। उसी तरीके से आप यहाँ पर तीसरे वाले पॉइंट पर देखेंगे तो तीसरे वाले पॉइंट पर भी सुमन पटेल यहाँ पर नाम जो है वो दिया गया है और इनका जो CTET में मार्क्स है वो मार्क्स इनका छियासी नंबर है और ये भी बिहार की मूल निवासी नहीं है। और इसी तरीके से देखेंगे तो यहाँ पर अन्य रीजन भी जो है आपके यहाँ पर जो है वो दिए गए हैं और जो कि आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण जो है मांग, मांगा गया है। और नीचे आप यहाँ पर देखेंगे प्रियंका कुमारी जो है वो दिया गया है, जो कि इनका CTET में नंबर छियासी नंबर है, बिहार की मूल निवासी नहीं है। रीचा यहाँ पर नाम दिया गया है और इनका भी मार्क्स चौरासी नंबर है, जो कि बिहार की मूल निवासी नहीं है। और यहाँ पर शिव कुमार यादव हैं, जो कि इनका भी मार्क्स CTET में अट्ठासी नंबर है और ये भी बिहार के मूल निवासी नहीं है। देखिए यहाँ पर जो आपकी काउंसलिंग होते हैं तो काउंसलिंग में कुछ पैसे वगैरह से आपका यहाँ पर चल जाता है, हालांकि ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि देखिए जो फीमेल कैंडिडेट है नॉर्मल सी बात है जो आपका नोटिफिकेशन है नोटिफिकेशन के बेस पर आप लोग का जो CTET में मार्क्स होना चाहिए वो आपके यहाँ पर बयासी नंबर होना चाहिए। लेकिन जो मेल कैंडिडेट है उनका तो साफ तौर पे आपका दिया रहता है कि आपका जो CTET में मार्क्स होने चाहिए वो आपके यहाँ पर नब्बे नंबर जो है आपके होने चाहिए। तो देखिए फीमेल कैंडिडेट का इस तरीके से हो सकता है कि आप लोग का कन्फ्यूजन हो, लेकिन जो मेल कैंडिडेट है उनका यहाँ पर किसी भी तरीके का कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। लेकिन ये भी किसी भी तरीके से अपना जुगाड़ वगैरह लगा के अपना काउंसलिंग करा लिए थे। ये भी बिहार के जो है मूल निवासी नहीं है और फिर उसके बाद हम यहाँ पर जो है वो नीचे आएँगे तो नीचे आप यहाँ पर देखेंगे तो फिर आगे नीचे भी वहीं आपका आता है आराधना कुमारी और इनका भी जो CTET में नब्बे नंबर है, नवासी नंबर है और ये भी बिहार की मूल निवासी नहीं है। और नीचे भी आप देखेंगे तो ये भी मेल कैंडिडेट हैं और इनका भी CTET में नंबर है, छियासी नंबर है और ये भी बिहार के जो है मूल निवासी नहीं है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो अन्य रीजन यहाँ पर आपके दिए गए हैं, जैसे जो आपका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है, इसमें विषय विसंगति भी आपका दिया गया, यानी जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है वो आपके यहाँ पर सही तरीके से नहीं है। और फिर उसके बाद नीचे आएँगे तो फिर वहीं अदर स्टेट के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनको लेकर यहाँ पर आपका दिया गया है, जैसे कविता शर्मा, कविता शर्मा का तिरासी नंबर है CTET में और ये भी बिहार की मूल निवासी नहीं है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो रीना यादव है, रीना यादव का भी यहाँ पर बयासी नंबर है और ये भी बिहार की मूल निवासी नहीं है। और फिर उसके बाद देखेंगे अंजना कुमारी गौतम है जो कि इनका CTET में नंबर सतासी है और ये भी बिहार की मूल निवासी नहीं है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे मनीष कुमार एक हैं जो कि इनका CTET में नंबर है अट्ठासी नंबर है और ये भी बिहार के मूल निवासी नहीं है। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो नीचे और यहाँ पर देखेंगे तो नीचे अब यहाँ पर क्या है कि अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट को लेकर आपका यहाँ पर नहीं दिया गया है, लेकिन आप यहाँ पर औरंगाबाद जिले में भी देखेंगे तो जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका CTET में नंबर नवा नब्बे नंबर से कम है तो उनकी भी संख्या आप यहाँ पर दो जो है वो देख सकते हैं, दो यहाँ पर है और तीन यहाँ पर है, तीन दो पाँच और यहाँ पर दो आपके यहाँ पर सात हो गए। और फिर उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो सात और यहाँ पर चार, सात चार ग्यारह जो है आपके टोटल संख्या हो गया। और ग्यारह में से आपने देखा था जो कि तीन यहाँ पर आपके संख्या दिए गए दिए गए थे जो कि आपके मेल कैंडिडेट थे, यानी आप यहाँ पर देखेंगे तो नौ नौ नहीं बल्कि यहाँ पर आठ आठ अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं जो आप लोग को औरंगाबाद जो जिला है उस ज़िले में आप लोग का काउंसलिंग वगैरह हर एक चीज़ आपका कंप्लीट यहाँ पर करा लिया गया था। और उसके बाद यहाँ पर आप लोगों से स्पष्टीकरण जो है वो आपका मांगा गया है। और निश्चित तौर पे ये जो आपका स्पष्टीकरण मांगा गया है, स्पष्टीकरण मांगने के बाद यहाँ पर क्या है कि आप लोग का जो चयन प्रक्रिया वगैरह होगा जो कि आप आप यहाँ पर देखेंगे तो स्पष्ट रूप से जो है आपका बोला गया है कि जो भी आपका शैक्षणिक एवं प्रशैक्षणिक जो आपके प्रमाण पत्र वगैरह है उसमें यहाँ पर त्रुटि जो है वो आपका पाए, पाया गया है। और इसलिए जो आपकी उम्मीदवारी है यानी जो आप लोग यहाँ पर चयनित हैं वो आपका यहाँ पर निरस्त करने योग्य है, यानी वो आपका यहाँ पर निरस्त जो है किया जाएगा। और तीन दिनों के अंदर यानी कि आज आपका सोलह तारीख है और सोलह तारीख से यहाँ पर तीन दिनों के अंदर आप लोग अपना स्पष्टीकरण जो है वो दे देंगे। और यदि आप लोग अपना स्पष्टीकरण नहीं देते हैं तो जो आप लोग का औपबंधिक नियुक्ति पत्र है वो आपका यहाँ पर रद्द जो है वो कर दिया जाएगा। ऐसे आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी औरंगाबाद की तरफ से आपका यहाँ पर बोला गया है। और देखिए इसमें ऐसा नहीं कि जितने भी लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया, आप यहाँ पर देखेंगे तो टोटल उनचास जो है अभ्यर्थियों की यहाँ पर संख्या है। बहुत सारे अभ्यर्थी होंगे जो कि जैसे आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ आप यहाँ पर उनचास वाले पॉइंट पर ही देखेंगे तो ये जो अभ्यर्थी हैं इनका जो नाम है, नाम में यहाँ पर भिन्नता है, तो हो सकता है कि इनका नाम में भिन्नता कोई इस तरीके से त्रुटि के कारण हो, कारण हो और ये अपना एफिडेविट वगैरह लगाएंगे तो इनका हर एक चीज़ सही हो जाएगा, इनको कोई दिक्कत नहीं है। उसी तरीके से कुछ ऐसे भी अभ्यर्थी थे जिनका सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह को लेकर दिक्कत था, तो वो भी अपना हो सकता है कि अपना नोटिफिकेशन वगैरह या फिर कोई नियमावली वगैरह दिखा दें तो फिर उनका भी यहाँ पर जो है वो सही हो जाएगा। और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे तो यहाँ पर दो फीमेल कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर जो स्नातक का जो यहाँ पर विषय है, जो उन्होंने डॉक्यूमेंट्स जमा किया था, वो स्पष्ट रूप से जो है वो नहीं दिखाई दे रहा है। तो नॉर्मल से बात है, ये अपना ओरिजिनल लेकर जाएँगी और स्पष्ट रूप से क्लियर जो है वो देखेंगे तो इनका भी जो यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है वो आपका यहाँ पर सही हो जाएगा। उसी तरीके से अन्य भी यहाँ पर देखेंगे तो जैसे यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन को लेकर यहाँ पर आपका विषय विसंगति को लेकर बोला गया है तो हो सकता है कि ये ये लोग भी अपनी बात जो है वो रखेंगे। तो फिर इनकी बात रखने के बाद और नोटिफिकेशन वगैरह या फिर कोई उस तरीके का नियमावली हो जिसमें आपके छूट वगैरह का प्रावधान हो या फिर कोई उस तरीके का निर्णय हो तो उसे ये लोग दिखाएँगे तो हर एक चीज़ इनका जो है वो सही हो जाएगा। बाकी नहीं सही होगा तो नॉर्मल सी बात है इनका जो चयन प्रक्रिया है वो आपका यहाँ पर निरस्त जो है वो कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर इसीलिए आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है। और यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जैसे आप लोग अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं और आप लोगों से भी यहाँ पर स्पष्टीकरण जो है आपका मांगा गया है। तो जो आपका नोटिफिकेशन है, नोटिफिकेशन में आप देखेंगे तो उसमें स्पष्ट रूप से जो है आपका बोला गया कि जो अदर स्टेट की मतलब जो सामान्य कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट हैं उनका CTET में बयासी नंबर जो है आपके होने चाहिए, यानी पचपन प्रतिशत है, तो आप यहाँ पर उत्तीर्ण हैं और आप यहाँ पर बिहार की शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल हैं। अब ये आप यहाँ पर जो है वो तर्क दे सकते हैं, वो लोग तो नॉर्मल सी बात है वो यही बोलेंगे कि आप अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं तो आपको यहाँ पर किसी भी तरीके का रिजर्वेशन नहीं दिया जाएगा। ये जो आपका रिजर्वेशन का प्रावधान है ये सिर्फ आप बिहार की जो जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए है। तो आप यहाँ पर ये भी जो है बता सकते हैं कि जो आपका मेरिट वगैरह हो या फिर जो भी आपके यहाँ पर कट ऑफ वगैरह है वो बिहार की जो सामान्य कैटेगरी की महिला कैंडिडेट है उनके साथ ही यहाँ पर जो है आपका भी यहाँ पर दिया जाता है। क्योंकि आप अपना कट ऑफ देखेंगे तो जो जो सामान्य कैटेगरी का सीट है यानी जो मेल कैंडिडेट का सीट है उसके साथ आप लोग को यहाँ पर कट ऑफ नहीं रखा जाता है, बल्कि जो सामान्य जो बिहार की जो सामान्य कैटेगरी की फीमेल कैंडिडेट का सीट है जो कट ऑफ है उनके साथ ही आप लोग को यहाँ पर रखा जाता है। तो जब सीट में और जो भी आपका क्वालिफिकेशन है वो सामान्य कैटेगरी की जो बिहार की मूल निवासी महिला हैं उनके साथ जब आपका रखा जाता है तो क्या आपके CTET में जो आपके मार्क्स हैं क्या उसमें सिर्फ आपका बदलाव किया जाएगा? ऐसा आपका बिल्कुल नहीं किया जाएगा। और नोटिफिकेशन में आपका साफ तौर पर लिखा गया कि सामान्य कोटि की महिला अभ्यर्थी यानी सामान्य कोटि की महिला अभ्यर्थी, इसका मतलब यह है कि आप अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट हैं तो आप बिहार में जाएंगी तो सामान्य कैटेगरी में ही जाएंगे और सामान्य कैटेगरी में जाएंगे तो नोटिफिकेशन में साफ तौर पे आपका बोला गया कि सामान्य कैटेगरी की महिला कैंडिडेट आपका CTET में पचपन प्रतिशत यानी आपका बयासी नंबर है, तो आप यहाँ पर CTET एग्जाम जो है उत्तीर्ण मानी जाएंगी और आप यहाँ पर बिहार की शिक्षक भर्ती के लिए बिल्कुल एलिजिबल हैं। तो आप अपनी बात जो है वो रख सकती हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत मुश्किल है क्योंकि अन्य ज़िले के तरफ से भी इस तरीके का आपका एक मतलब इस तरीके से बहुत सारी जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका जो चयन प्रक्रिया वगैरह है वो आपका रद्द कर दिया गया है। और ये चीज़ आपका बात शासन में भी आपका भेजा गया, यानी जो आपका बिहार शिक्षा विभाग है उनके पास भी ये बात जो है वो रखा गया है। यदि मान लीजिए उनके तरफ से लिया जाता तो नॉर्मल सी बात है नोटिस वगैरह जारी करके आप लोग को यहाँ पर ले लिया जाता है। इसका मतलब है कि शिक्षा विभाग को भी पता है इस चीज़ के बारे में और वो लोग भी क्या है कि अदर स्टेट के जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका CTET में मार्क्स नब्बे नंबर से कम है तो वो लोग यहाँ पर जो है वो नहीं ले रहे हैं। लेकिन आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांगा गया है जो कि तीन दिन का यहाँ पर समय आपका दिया गया है, तो तीन दिन के अंदर आप अपना स्पष्टीकरण जो है वो दे दीजिएगा। अब देखिए उनके तरफ से यहाँ पर क्या आपका किस तरीके से जो है वो किया जाता है। बाकी इस चीज़ को लेकर आप लोग यहाँ पर टीआरई थर्ड को लेकर आप यहाँ पर जो है सोच सकते हैं। बहुत सारी जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट हैं वो लोग यहाँ पर फॉर्म सबमिट करने को लेकर आप लोग यहाँ पर बोल रही हैं कि हम अपना फॉर्म जो है वो सबमिट कर दें, क्या कोई दिक्कत होगा या फिर नहीं दिक्कत होगा। तो आप यहाँ पर एग्जांपल जो है खुद यहाँ पर जो है वो देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर हमने आपको स्टार्टिंग में बोला था, जैसे बहुत सारे जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनका काउंसलिंग वगैरह हो जाता है, तो आप लोग बोलते हैं कि नहीं कुछ भी यहाँ पर दिक्कत नहीं, हमारा काउंसलिंग हो गया। तो हमने आपको पहले भी बताया था कि ये जो आपका बाहर करने का प्रक्रिया है वो आपके यहाँ पर कई चरण में जो है आपके किए जाते हैं। एक तो जब आप लोग का काउंसलिंग होगा उस टाइम पर आपका बाहर किया जाएगा, जो कि औरंगाबाद से ही बहुत सारे जो अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट थे जिनका CTET में मार्क्स नब्बे नंबर से कम था, तो उन लोग को आप लोग को काउंसलिंग के टाइम पर ही आप लोग को यहाँ पर बाहर जो है कर दिया गया था। फिर काउंसलिंग के बाद जब आप लोग का ट्रेनिंग वगैरह के लिए बीआरसी वगैरह या फिर आवासीय प्रशिक्षण में भेजा जाता है तो उस टाइम पे आप लोग को यहाँ पर बाहर कर दिया जाता है। फिर उसके बाद जब आप लोग का औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिलना होता है तो औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिलने से पहले आप लोग को बाहर कर दिया जाता है। फिर औपबंधिक नियुक्ति पत्र मिलने के बाद क्या होता है कि बाद आपको बाहर कर दिया जाता है। फिर उसके बाद जब आप लोग का पदस्थापन पत्र मिलेगा तो पदस्थापन पत्र मिलने से पहले आप लोग को बाहर कर दिया जाता है। और फिर उसके बाद पदस्थापन पत्र मिल जाएगा तो जब आप लोग विद्यालय में कार्यभार लेने जाएंगे तो वहाँ के जो आपके एचएम वगैरह रहते हैं तो भी आपके डॉक्यूमेंट्स पर ध्यान देंगे, तो वो सूचना आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी को देंगे, तो फिर वहाँ से आप लोग जो है बाहर हो जाएंगे। फिर उसके बाद जब आप लोग का पहला सैलरी मिलता है तो उससे पहले यहाँ आप लोग यहाँ पर जो है सैलरी मिलने से पहले भी आपका हर एक जाँच होता है, उसके बाद ही आप लोग का सैलरी जो है वो दिया जाता है, तो फिर उस टाइम पर आप लोग बाहर हो जाएंगे। और फिर उसके बाद भी ये जो आपकी नौकरी है वो आपकी नौकरी दो साल तक जो है वो आपकी अस्थायी जो है वो आपकी रहती है। दो साल तक आपकी नौकरी अस्थायी रहेगी, उसके बाद ही यहाँ पर जो आपकी नौकरी होती है वो आपकी अस्थायी जो है वो आपकी नौकरी होती है। तो इस टाइम तक आप लोग को कभी भी जो है आपको यहाँ पर बाहर जो है वो किया जा सकता है। तो इसलिए यदि आप लोग टीआरई थर्ड में फॉर्म जो है वो सबमिट करना चाह रही हो तो हमने आपको स्टार्टिंग में ही बोला था कि कोर्ट का आप रुख अपनाइए। और बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट हैं, आप लोग यहाँ पर फॉर्म जो है वो सबमिट करना चाह रही हैं, और जो कि आप लोग के पास एकजुटता भी था और बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट हैं, तो नॉर्मल सी बात है इसमें कोई उतना मेहनत भी नहीं लगता और आप लोग एकजुट थे तो आप लोग अपना काम वगैरह कर लेते। तो यदि कोर्ट की तरफ से कोई उस तरीके का निर्णय आ जाता तो उसमें आपका स्पष्ट रूप से जो है आपका क्लियर हो जाता कि यानी आप लोग को फॉर्म सबमिट करना है या फिर नहीं करना है। तो फिर कोई भी यहाँ पर कोर्ट में गया ही नहीं तो अब फिर वहीं आपका जो है वो दिक्कत होगा। आप लोग टीआरई सेकंड में, टीआरई थर्ड में आप लोग फॉर्म भी सबमिट कर कर देंगे। तो हमने आपको बता दिया कि किस स्टेज में किस तरीके से स्टेज वाइज जो है अदर स्टेट के फीमेल कैंडिडेट को यहाँ पर बाहर जो है किया जाएगा। टीआरई थर्ड में भी आप देखिएगा जब रिजल्ट आएगा तो बहुत सारी जो अदर स्टेट की फीमेल कैंडिडेट होंगी उनका काउंसलिंग करा लिया जाएगा। फिर उसके बाद एक एक करके हमने आपको कई चरण में स्टेप बताया, तो इस स्टेप से आप लोग को यहाँ पर बाहर जो है किया जाता है। और जो कि ये आपका सिर्फ एक बात नहीं है बल्कि आप यहाँ पर एग्जाम्पल के थ्रू जो है वो देख सकते हैं। आप पुराना वीडियो देखेंगे तो हमने आपको बहुत बार बताया कि देखिए यहाँ से लिस्ट इस तरीके से जो है आपका जारी किया गया, काउंसलिंग से पहले यहाँ पर इस तरीके से हुआ और बहुत सारी फीमेल कैंडिडेट को आप लोग को पता होगा कि उनका काउंसलिंग भी टीआरई थर्ड में जो है वो नहीं किया गया। टीआरई फर्स्ट में भी बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट का काउंसलिंग नहीं कराया गया था। टीआरई टू में भी यही हाल था। टीआरई टू में भी बहुत सारे फीमेल कैंडिडेट जो अदर स्टेट की थी जिनका CTET में नब्बे नंबर से कम था तो उनका यहाँ पर काउंसलिंग जो है वो नहीं करा गया। तो आप बिना कोर्ट से यदि फॉर्म सबमिट करती हैं तो निश्चित तौर पर यहाँ पर आपका दिक्कत होगा, क्योंकि आप लोग यहाँ पर सिलेक्शन लेने के बाद इतना दिन आप ट्रेनिंग करेंगे, आवासीय प्रशिक्षण होगा, बीआरसी के माध्यम से आप लोग तय किया रहेगा, बिना सैलरी के आप लोग विद्यालय में जाएँगे और फिर उसके बाद पदस्थापन पत्र मिलने के बाद विद्यालय में कार्यभार लेने के बाद आप लोग आप लोग एक महीने कम से कम विद्यालय में पढ़ाएँगे और जब आप लोग का सैलरी मिलने वाला रहता है उससे पहले यहाँ पर आप लोग को बाहर कर दिया जाता है। तो फिर उस टाइम पर आप सोचिए कि आपके ऊपर यहाँ पर क्या जो है बीतेगा। तो इसलिए पहले से ही हर एक चीज़ यहाँ पर आप कन्फर्म करके चलेंगे तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा सही रहेगा। अभी भी आप लोग के पास कुछ दिन का यहाँ पर समय जो है आपके पास बचा हुआ है। यदि आप लोग अपने से कोर्ट वगैरह का निर्णय लेकर यदि फॉर्म सबमिट करना चाह रहे हैं तो वो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, अन्यथा इस तरीके से कोई फ़ायदा नहीं रहेगा। और अंत में आप लोग यहाँ पर शिक्षा विभाग की तरफ से जो भी आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी वगैरह हैं, इसी तरीके से आप लोगों से यहाँ पर स्पष्टीकरण मांग के आप लोग को यहाँ पर बाहर जो है वो कर दिया जाएगा। तो ये आपके जिला शिक्षा पदाधिकारी कार्यालय औरंगाबाद की तरफ से इस तरीके से स्पष्टीकरण मांगने को लेकर आपका कार्यालय आदेश था। बाकी अन्य आपके अपडेट या फिर जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन वगैरह आते हैं, आप सभी लोग को पता ही होगा कि इस प्लेटफॉर्म हम Right to education india जो है शेयर कर देते हैं। और अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे, सब्सक्राइब करते बेल आइकन को प्रेस जो जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best, thank you for listening, God bless all, thank you.